Hello friends, welcome back to my channel. तो मैं फिर से आपके सामने एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। तो फ्रेंड्स ये है, अगर सर्दियाँ आ गई और मटर बिना कुछ भी आपने बनाया ना तो फिर ये अधूरा अधूरा सा लगता है। तो बस ये मैं आपके लिए रेसिपी लेकर आई हूँ। मटर जो है बॉईल कर लेनी है, आलू बॉईल कर लेना है, थोड़ा सा पनीर ज़रूर लेना, पनीर ऑप्शनल है, पनीर बगैर कुछ अच्छा अच्छा जो है टेस्ट नहीं आता है। तो उसमें नमक मिर्च मसाले जो है मिला लेने हैं आपको, अच्छे से मिक्स कर देने हैं हाथों से। और फिर shimla mirch वॉश कर लेनी है, कपड़े से पूछ लेना, बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए फ्रेंड्स। इस तरीके से गोल गोल कट कर लेना है। तब तक हम shimla mirch कट करते हैं, तब तक लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी वीडियो <laughs> आप तक पहुंच सके और आप मेरी वीडियो देख सको, अच्छा अच्छा खाना बनवा सको। <laughs> तो ये देखिए इस तरीके से आपको मसाले को अच्छी तरीके से भर देना है इसमें, इस तरीके से। फ्रेंड्स मैं बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बनाती हूँ, आप एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। ये देखिए इस तरीके से जो है सारी shimla mirch में अच्छे जल्दी जल्दी मसाले भर देते हैं। इस तरीके से खाने में बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। अगर कोई गेस्ट आ जाए तो भी आप, और सबसे बड़ी बात यह है कि आप दो चार दिन तक इसको स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हो आराम से। जब भी डिनर करो एक निकाल के खा सकते हो। ये देखिए, और वैसे भी सबको पता ही है कि shimla mirch हेल्दी भी रहती है हमारी सेहत के लिए, तो खानी तो चाहिए ही। और इस तरीके से आपने कभी नहीं खाई होगी तो एक बार ट्राई ज़रूर करना। और इस हम हमेशा सरसों का तेल खाते हैं, तो ये देखिए मैं सरसों का तेल जो है कढ़ाई में अच्छी तरीके से गर्म कर लेती हूँ। मेरा तेल गर्म हो चुका है और इसमें अच्छे से बड़े प्यार से इनको रख देती हूँ इस तरीके से एक एक करके। भाई खुद ही ध्यान रखना, छींट वीट ना लग जाए तेल की। कभी बोलो कि my common rasoi की वीडियो देखी और हम जल गए, <laughs> ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ध्यान रखना है अच्छे से केयर करते हुए, तभी आपको ये जो बनानी है। इस तरीके से ये देखिए अलट पलट कर अच्छे से हम इसको जो है अच्छे से सेक लेते हैं, पक जाए अच्छे से। इस तरीके से मेरी पक चुकी है तो मैं निकाल लेती हूँ। इस तरीके से हमारे घर में बड़े ही शौक़ से खाते हैं और हर वीक मैं इनको बनाती रहती हूँ। ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है और खाने में तो वही वाह लाजवाब लगेगी। Thanks for watching.